Hi friends, welcome to Fatima Papa's kitchen. आज का रेसिपी है कि chana dal aur कच्चे नारियल का एकदम यूनिक रेसिपी है ये। अपने पास सब्जी कुछ भी नहीं है, कुछ भी नया चीज़ खाने को मन कर रहा है, इसी उसी स्टेज पे अपन इसमें बनाते हैं chana dal और ये नारियल से एक एकदम यूनिक डिश बना लीजिए और एंजॉय कर लीजिए। इसी के ये सूखा सालन है ना, इसी के साथ आप लोग कौन कौन सा भी खट्टा सालन, अगर नहीं बोल तो चटनी के साथ परोसिए, एकदम बढ़िया रहता है। तो, तो लीजिए शुरुआत करते हैं। 150 ग्राम्स chana dal को अच्छा सा साफ धो लेके अपन एक आधा घंटा पहले भिगा लेना है। अच्छा सा भिगा लेके अपन इस चने दाल को कुकर में डाल के जस्ट टू विजिल्स, ज़्यादा नहीं आना है, एकदम अपना दाल नहीं गलना है। दाल गलना है लेकिन सॉलिड पीसेस दाल दाल ही अपने को दिखना है, उसी में ही ये सालन की खूबसूरती है। तो पूरा गलाने जैसा जस्ट टू विजिल्स लगाए तो आप लोग को अच्छा सा परफेक्ट आता है अपने को चने की दाल जैसा होना है उसी तरह से अपने को पकता है ये। इसको विजिल लगा के एक साइड में लगा स्टोव पे रख दीजिए। और दूसरी तरफ एक पूरा मीडियम साइज़ का एक कच्चा नारियल पूरा लेके ऐसा छोटे छोटे टुकड़ों में करके मिक्सी में डाल के ग्राइंड कर लीजिए, पानी नहीं डालना है। दूसरा ये है कि आप लोग ग्राइंडर में नहीं, मिक्सी जार में नहीं डालना समझे तो आप लोग कद्दूकस भी कर ले सकते हैं इसको। अगर इसमें पानी नहीं डाले जैसा कद्दूकस कैसा करे टाइम अपने को कैसा होता है ग्रेट करे टाइम में, उसी तरह से ये नारियल को अच्छा सा मिक्स कर लीजिए। देखिए इस तरह से टुकड़े नहीं जैसा पूरा अच्छा सा मिक्सी कर लेके पानी मत डालिए, साइड में रख दीजिए। और दूसरी तरफ देखिए अपना दाल भी अपने को जैसा होना है उसी तरह तरीके से पक के अपने को सॉलिड दाल बन के रेडी हो गया है। इसको साइड में रख दीजिए। अब अपन एक कढ़ाई को चढ़ा के उसमें डालते हैं थ्री टेबल स्पून ऑयल डाल दे के अब अपन इसमें ऐड करते हैं वन टेबल स्पून मस्टर्ड सीड्स और वन टेबल स्पून ज़ीरा और रेड चिल्लीस दस से पंद्रह। आप लोग आपके खार के मुताबिक आप लोग ऐड कर लीजिए, इसलिए दस से पंद्रह बोल चुकी हूँ मैं। पूरे अच्छे से टुकड़े करके डाल लीजिए। और एक मुट्ठी भर करी लीव्स, करी लीव्स भी डाल दे के पूरों को अच्छा सा सौते कर लीजिए। और दूसरा ये है कि इसमें green chillies, red chilli powder add नहीं करते हैं, जस्ट रेड चिल्ली से, ड्राई रेड चिल्ली से अपन ये रेसिपी बनाते हैं। तो ये पूरों को अच्छा से सौते कर लिए बाद देखिए अच्छा सा सौते हो चुका है। इसी वक्त अपन ऐड करते हैं कच्चा नारियल।
जो मिक्स कर लिया सो नारियल है ना, वो पूरा को भी अच्छा सा डाल के पूरा एक कच्चा स्मेल भी जाना है और उसका अच्छा सा एक अरोमा छूटता है, अच्छा स्मेल आता है अपने को उसी स्टेज का। अगर नहीं बोलते लाइट ब्राउन कलर आए तक आप लोग इसको सौते कर लीजिए। देखिए इसी स्टेज पे अपन ऐड करते हैं वन टीस्पून हल्दी पाउडर और नमक आप लोग आपके टेस्ट के मुताबिक ऐड कर लीजिए। कर लेके पूरा अच्छा सा मिला के एक बार टू थ्री मिनट्स और थोड़ा सा सौते कर लीजिए। कर लेने से अपने को कच्चा स्मेल पूरा जाके अच्छा सा अरोमा आते रहता है। उसी स्टेज तक अपन इसको सौते कर लेके उसी के बाद अपन इसमें ऐड करते हैं। अपन ऑलरेडी गला के साइड में रख लिए सो chana dal है ना, वो चने दाल को भी पूरा डाल के पूरा अच्छा सा मिक्स कर लीजिए। पूरा अच्छा सा मिक्स कर लेके ये chana dal डालने बाद ज़्यादा देर पकने की ज़रूरी नहीं है। ये नारियल और chana dal पूरा अच्छा सा मिक्स कर लेके अपन जस्ट टू मिनट्स रखे तो अपना सालन रेडी बन के तैयार हो जाता है। और दूसरा ये है कि इसमें मेजरिंग का कोई कौन सा नहीं, मीन्स मेजरिंग का कोई ज़रूरी नहीं, क्योंकि आप लोग चने की दाल ज़्यादा होना समझे तो ज़्यादा डाल लीजिए, नारियल ज़्यादा होना समझे तो ज़्यादा डाल ले सकते हैं, नहीं दो इक्वल रेशियो में होना समझे तो इस तरह से डाल ले सकते हैं। तो अपना रेसिपी बन के तैयार हो गया है। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को शेयर करो और अच्छे न, अच्छे अच्छे नए unique tasty easy quick recipes के लिए हमारे channel को ज़रूर Subscribe करना भूलिए मत। Thanks for watching.